Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूँ साक्षी और साक्षी श्री व्लॉग में आप सबका स्वागत है। सो फ्रेंड्स, I hope आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। सो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले। और एक्चुअली मैं यूट्यूब पे नई हूँ तो मुझे आप सबके सपोर्ट की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। सो फ्रेंड्स, एक्चुअली मैं NORTH INDIA से हूँ और मैं अभी SOUTH INDIA आ गई हूँ। SOUTH INDIA में आ, आप समझ ही सकते हो कि हम जो हिंदी बोलते हैं उन सब के लिए कितनी ही दिक्कत होगी अगर वो साउथ आ जाए तो। यहाँ पे तमिल बोला जाता है और तमिल एक्चुअली कुछ समझ नहीं आता है मुझे। तमिल सीखने में भी टाइम लग रहा है। एक्चुअली अभी तक मैं तमिल सीख नहीं पाई हूँ। बहुत कम ही वर्ड है जो अभी मैं जान पाई हूँ। बहुत बहुत कुछ, बहुत कम, बहुत कम, मतलब बहुत कम ही जान पाई हूँ अभी तक मैं। और कोशिश कर रही हूँ मैं कि ताकि मैं तमिल भी सीख जाऊँ। एक्चुअली मेरे मेरे जो हस्बैंड है उनका ट्रांसफ़र हो गया नॉर्थ से साउथ, तो अब हमें आना ही है क्योंकि अब ट्रांसफ़र हो गया है तो आना ही होगा। और ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र होने के कुछ फ़ायदे भी है, नुकसान भी है। ट्रांसफ़र होने के तो फ़ायदे हैं ही। ट्रांसफ़र से ये होता है कि आप हर बार एक अलग अलग जगह जाओ जाओगे और उस जगह को एक्सप्लोर करते हो तो आपको अच्छा लगेगा। और मतलब एक तरह से सोचो तो आपको हर तीन से चार साल में एक नया घर मिल रहा है, एक नया इन्वायरमेंट मिल रहा है, हर चीज़ नया, मतलब अच्छा लगता है उस चीज़ को एक्सप्लोर करना। और लेकिन दुख इस बात का होता है, मतलब यही है, परेशानी इस बात की है कि आपको हर टाइम जो है सामान जो है वो शिफ्ट करो एक शहर से दूसरे शहर, और वहाँ जाना, वहाँ के कल्चर को समझना, वहाँ के लोगों को समझना, और अपनी फैमिली से तो दूर हो ही जाते हो। और अगर जैसे कभी-कभी ऐसा होता है कि सामने पोस्टिंग है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर जब दूर ट्रांसफ़र हो जाता है ना तो अपनी फैमिली को बहुत मिस करते हो आप। और जैसे अभी मैं यहाँ तम तमिलनाडु में हूँ तो तमिलनाडु में यहाँ पे यहाँ के सारे जो त्यौहार है वो अलग ही तरह से मनाए जाते हैं। और यहाँ पे होली नहीं मनाया जाता है जो आने ही वाला है, तो देखते हैं कि होली में हम लोग क्या करते हैं। यहाँ पे कलर्स भी नहीं मिलते हैं होली के, तो उसे भी अरेंज करना होगा। देखते हैं कैसे करते हैं। मैं तो सोच रही हूँ ऑनलाइन ही परचेज कर लूँ, तो देखते हैं।
सो, ये सब कुछ मतलब आप कह सकते हो कि ट्रांसफ़र होने के नुकसान नुकसान है कि आप घर से दूर हो जाते हो और अपनी फैमिली से दूर हो जाते हो। कहा जाता है तो ऐसे भी बोला जाता है कि त्यौहार जो है वो सबके साथ मिलकर अच्छा लगता है। तो वो नहीं हो पाता है जब आप कहीं दूर आ जाते हो तो। इससे पहले जो है उनका ट्रांसफ़र जो था वो मतलब उनकी पोस्टिंग जो थी वो दिल्ली में थी। तो दिल्ली में वहाँ पे तो सेम ही है, सब कुछ बहुत ही अच्छे से वहाँ चल रहा था। वहाँ पे हमें बिल्कुल भी अलग फील नहीं हो रहा था, बिल्कुल सब कुछ अच्छे से सारे फेस्टिवल मनाना, वहाँ के पड़ोसी से बातचीत हो गया था। तो आ, मतलब उतना ज़्यादा जो होता है ना डिफरेंस फील होना कि हाँ आप अपने घर से बहुत दूर आ गए हो, दूर तो आ गए हो, दूर तो आ गए थे, लेकिन फिर भी एक होता है ना घर के अगल बगल से अगर आपका रिलेशन अच्छा हो जाता है तो उतना आप कम फील करते हो किसी चीज़ को, वैसा मतलब सैडनेस कम आता है। लेकिन अगर आप एक ऐसे जगह आ गए हो जहाँ पे बिल्कुल सब कुछ नया ही है <laughs> तो वहाँ यहाँ जो हमें फ़्लैट मिला है वो टू बी एच के है और मैं इसका वीडियो भी आपको बहुत ही जल्दी लेकर आऊँगी, बहुत ही जल्दी दिखाऊँगी मैं अपने घर को, जो अभी जिस घर पे अभी हम रह रहे हैं। और साउथ में आपको खाने के लिए भी बहुत ही डिफरेंट चीज़ मिल सकता है, मतलब बहुत ही अलग-अलग तरह की डिशेस है जो शायद आप खाए हो अगर आप NORTH INDIA से हो। एक्चुअली मैं खुद NORTH INDIA से हूँ, तो जब मैं यहाँ आई तो बहुत सारी ऐसी चीज़ है जो मैंने उसका नाम कभी भी नहीं सुना था और यहाँ पे आके मैंने टेस्ट किया और हाँ वो बहुत ही अच्छे हैं और अच्छे लगते हैं। तो आ, मैं धीरे-धीरे करके आपको सब कुछ दिखाऊंगी। सो मेरे इस वीडियो में बने रहे और आ, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि आपको अभी फ़िलहाल SOUTH INDIA की जानकारी धीरे-धीरे मिलती रहे और आप घर बैठे ही SOUTH INDIA के, SOUTH INDIA के बारे में जानते रहो। सो फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि आपके पास साउथ की बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल सके और आपको आ, इस चैनल में बहुत तरह, बहुत ही तरह की चीज़ें मिलने वाली है, कुछ डिशेस, कुछ फनीज वीडियोस और आ, कुछ मोटिवेशनल वीडियोस और बहुत सारी ट्रैवलिंग की वीडियोस। सो इस चैनल को ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब करें ताकि आपको ये सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन, और हाँ बेल आइकन को दबाएं ताकि सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और आप हमारे चैनल को देख सकें। So thank you friends, thanks for watching.